जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। दोस्तों एक बार फिर हाजिर हूं आप लोगों के लिए एक नया ब्लॉग वीडियो लेकर। आज मैं आया हुआ हूं अमरोहा से 6 किलोमीटर दूर बिजनौर रोड पर कताई मिल के पास में एक गांव पड़ता है रज्जाकपुर। रज्जाकपुर के बारे में सुना है कि यहां पर एक बाएं का कुआं है। बाएं का कुआं यानी कि पहले के ज़माने में जो राजा महाराजा हुआ करते थे, ऐसी प्रथा थी कि अपनी प्रजा के लिए कुएँ या फिर तालाब वगैरह इस तरह के जो निर्माण कराते रहते थे वो लोग। तो मैं ऐसे ही एक ऐतिहासिक स्थल पर आया हुआ हूँ जो कि बांके कुएं के नाम से जाना जाता है। इसके बारे में बहुत सारी ऐसी चर्चाएं हैं, बहुत सारी ऐसी मान्यताएं हैं, लोगों ने अलग-अलग थ्योरी बना रखी हैं कि ये जिन्नों ने बनाया है, ये, ये भूतों ने बनाया है, इस तरह से कुछ इसकी प्रथाएं हैं। तो मैं आगे आपको दिखाने वाला हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये सीढ़ी नुमा बना हुआ है और पहले ये बड़ा जर्जर हुआ करता था, तो अभी इसमें जो है कुछ निर्माण कार्य भी चल रहा है। इस तरफ अगर देखेंगे तो चारों ओर पहले ये सब बाउंड्री वॉल नहीं हुआ करती थी, तो अब आप देखेंगे तो इसको जो है भारत सरकार ने सूची में, यानी कि भारत की जो धरोहर सूची होती है उसमें इसको इंक्लूड कर लिया है, लिस्ट में कर लिया है। तो अभी इसका जो है रिनोवेशन हो रहा है। ये पहले बहुत ही ज़्यादा खंडर नुमा बना हुआ रहता था। ये देखिएगा यहाँ पर इसके बारे में सारी चीज़ें लिखी हुई भी हैं कि संरक्षित स्मारक स्थल, यानी कि ये इसको संरक्षित कर लिया गया भारत सरकार के द्वारा। अभी मैं आपको अंदर चलकर दिखाता हूँ। यहाँ से जो सीढ़ी नुमा ये बना हुआ है, ये देखिए यहाँ पर लगभग 30 से 40 सीढ़ियों की ये बनी हुई थी। पूरी अंदर जाने के लिए इसके रास्ता बना हुआ था, बड़ा चौड़ा था। ये देखिएगा यहाँ से सीढ़ियाँ उतरते हुए अभी हम नीचे जाएंगे, लेकिन इससे पहले ये मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ पर जो है ये 3 दरवाजे इधर थे, 3 द्वार इधर थे और 3 द्वार इधर थे। तो ये ऐसे भी कहा जाता है लोगों के द्वारा कि पृथ्वीराज चौहान की जो बहन थी अंबा देवी, उन्होंने अपनी प्रजा के लिए ये जो कुआं का निर्माण कराया था उनकी सुरक्षा के लिए, उनके। और इसके नीचे ऐसे भी कहा जाता है कि एक सुरंग भी है जो कि बहुत ही नीचे जाके है। वो मैं आपको अभी तो नहीं दिखा पाऊंगा क्योंकि वो ढक चुकी है, यानी बहुत ज़्यादा नीचे जा करके है। तो वो मैं अभी आपको थोड़ा इधर से दिखाने वाला हूँ। आइए यहाँ भी देख सकते हैं, तो ये भी कुछ इस तरह का बना हुआ है। बड़ा डरावना तरीके का ये रहता था पहले, लेकिन अभी क्या है यहाँ से सभी लोगों का आना जाना लगा रहता है। ये पहले छत कुछ अलग तरीके की बनी हुई थी, पत्थरों की बनी हुई थी, जिसमें कि बिल्कुल भी सरिये का निर्माण नहीं था। और अभी लोगों ने ये जर्जर हो गई थी तो इस गांव के लोगों ने इसका छत का भी निर्माण कराया है। यहाँ से देखेंगे तो ये ऐसे आने जाने के लिए रास्ते बने हुए हैं, जिससे कि अभी होकर के मैं भी अंदर चलने वाला हूँ। आइए, यहाँ से बड़े डरावने डरावने ये रास्ते बने हुए हैं। ये देखिए यहाँ भी जो है सीढ़ी नुमा रास्ता बना हुआ है। यहाँ से देखेंगे तो ये सीढ़ी नुमा रास्ते बने हुए हैं। देखिए तो ये सब नीचे जाने के लिए बने हुए रास्ते हैं। यहाँ से तो फिलहाल हम ऊपर से आपको दिखा रहे हैं, ये देखिएगा, ये इस ऐसी शिलाओं से बने हुए हैं कि पहले की आर्किटेक्ट, आर्किटेक्चर भी इस शिला को देख करके ये अंदाज़ा नहीं लगा पाए कि ये किस तरह से बनाया गया है। लोगों की प्रथाओं के अनुसार तो वैसे ये एक रात का बनाया गया है, जिन्नों के द्वारा बनाया गया माना जाता है, और अभी इसका रिनोवेशन हो रहा है। तो ये देखिए यहाँ पर पहले ये पूरा ओपन रहा करता था एरिया, अभी इसके ऊपर ये जाल वगैरह बनाया जा रहा है। और ये है कुआं जिसके बारे में मैं अभी आपको जिक्र कर रहा हूँ। तो इसकी साफ सफाई भी कर दी गई है, पहले काफ़ी गंदा हुआ करता था ये, लेकिन अभी इसकी साफ सफाई करके इसको बहुत अच्छे से डेकोरेटिव किया जा रहा है। बड़ा ही दिन में भी बड़ा ही डरावना यहाँ का मंजर रहता है, और रात में तो यहाँ पर आना बड़ा ही कठिन है, बड़ा ही जान जोखिम में डालने वाला प्रतीत होता है। तो यहाँ से अभी हम नीचे चलेंगे, इस तरफ से सीढ़ी जो बनी हुई है, तो यहाँ से आपको करीब से दिखाने वाला हूँ जहाँ कुएं की मन बनी हुई है, जहाँ से कि पानी रहता था। अब से लगभग 50 से 60 साल पहले तक ऐसे कहते हैं यहाँ के लोग कि इस कुएं में काफ़ी सारा पानी भी रहता था, जिससे कि लोग आ, अपनी सिंचाई वगैरह के लिए और ढोर वगैरह जो पशु होते हैं उनके नहवाने के लिए भी यहाँ से पानी को निकाल लिया करते थे। तो यहाँ से और अभी ये, ये देखिए बहुत सारी सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, कई सारे ऐसे दरवाजे बने हुए हैं। इसके निर्माण के बारे में ऐसे भी कहा जाता है कि ये जिन्नों के द्वारा बनाया गया है या भूतों के द्वारा बनाया गया है। जब इसका निर्माण कर रहे थे जिन लोग, तो उस समय पे यहाँ के गांव में रहने वाली किसी महिला ने चक्की चला दी थी। चक्की की आवाज सुन करके यहाँ एक मुर्गे ने बांग दे दी, और बांग देने के साथ ही यहाँ पर जो जिन इसका निर्माण कर रहे थे वो आधा अधूरा छोड़कर ही इसे चले गए थे। ऐसी भी यहाँ की ये मान्यताएं हैं। तो ज-, इसके बारे में स्पष्ट कुछ नहीं है अभी कि ये किन के द्वारा बनाया गया है, कितने साल पुराना है। तो ये यहाँ पर एक मिथक बना हुआ है। तो यहाँ से अभी और चलेंगे,
ये ऐसे ऐसे रास्ते बने हुए हैं।
ये यहाँ से सीढ़ियाँ इसकी उतरने के लिए शुरू हो जाती हैं, और ये कम से कम 30-40 सीढ़ियाँ नीचे जा करके ये देखिए यहाँ से जो है कुएं के पास पहुँचा जाता है। तो अभी जो ये आप कंक्रीट देख रहे हैं, पत्थर वगैरह रखे हुए देख रहे हैं, तो ये सभी इसके निर्माण कार्य के लिए लाए गए हैं। इसको रिनोवेशन किया जा रहा है इसका, और बहुत ही अच्छे से इसको फिर से बनाया जा रहा है। ये अमरोहा में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर स्थान माना जाता है। आने जाने के लिए बहुत ज़्यादा लोगों में उत्सुकता बनी रहती है कि र-, बाएं का कुआं कहाँ है, रज्जाकपुर कहाँ है। तो ये आप लोग घर बैठे भी देख सकते हैं मेरे वीडियो के माध्यम से। तो ऐसे ही दरवाजे, ऐसे ही गेट यहाँ पर भी बने हुए हैं, जो कि आप इस तरफ भी देख सकते हैं। ये भी तीन दरवाजों वाला इस तरीके से बनाया हुआ है। ये देखिएगा, अभी मैंने दिखाया दूसरे वाला जो छत थी दूसरे दरवाजों की, तो वो कुछ नई बनी हुई थी, नई ईंटों से बनी हुई थी। ये देखिए, ये उसी ज़माने की ईंटों का बना हुआ ये छत आपको नजर आएगी, जिसमें कि सरिये का बिल्कुल भी प्रयोग नहीं किया गया है। तो ये उस ज़माने की कलाकारी, उस समय के आर्किटेक्चर भी इस बिल्डिंग को देख करके ये सोचने पर मजबूर थे कि किस तरह से और किस लोगों ने ये बनाया होगा। ये देखिएगा, तो ये यहाँ से एक और सीढ़ी बनी हुई है यहाँ से भी। तो ये इस तरह से जैसे कि पीछे दूसरी तरफ बनी हुई थी, सेम वैसी ही यहाँ पर भी सीढ़ियाँ बनी हुई हैं। और ये यहाँ से ये रास्ते इस तरह से बने हुए हैं। तो फिर ये देखिए, यहाँ ये कुआं और कुएं का पूरा स्ट्रक्चर ये अभी ऊपर से इसको जाल से ढकने जा रहे हैं ये लोग, क्योंकि इसमें काम चल रहा है यहाँ पर। तो यहाँ से दोस्तों ये सीढ़ियाँ बनी हुई हैं, जो कि हम ऊपर से भी इसको देख सकते हैं। ये सीढ़ी नुमा पूरा बना हुआ है। ये यहाँ पर पहले ये रेलिंग वगैरह नहीं लगी हुई थी, लेकिन जब लोगों का आना जाना काफ़ी हुआ और कई घटनाएं ऐसी हो गई जो लोग चोटिल भी हो गए, तो उस वजह से ये रेलिंग वगैरह भी लगा दी गई। और ये पूरा स्ट्रक्चर इस तरह से देखिए आप, तो बड़ा ही पुराना और बहुत ही ऐतिहासिक ये स्थल है। और यहीं इसी ऐतिहासिक स्थल के जगह पर आपको यहाँ पर जहारवीर बाबा का एक मंदिर भी दिख जाएगा, जो कि पृथ्वीराज चौहान के बहन के समय का बनवाया हुआ है। इसके लिए ऐसी मान्यताएं हैं। तो ये वो कुआं है और कुएं की मन है, जहाँ से इसको ढक दिया जा रहा है, पूरा जाल से कवर कर दिया जा रहा है। और यहीं आसपास में जो ये खेती वगैरह करते हैं किसान लोग, वो सभी अपना खेत वगैरह जोत रहे हैं। और सामने इस तरफ देखेंगे तो ये रज्जाकपुर गांव है, और वहाँ से जो बाइकें वगैरह आ रही हैं वो बिजनौर अमरोहा रोड है। तो लगभग अमरोहा से पाँच से छः किलोमीटर की दूरी पर ये पड़ता है। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आने वाली कोई वीडियो आप लोगों से मिस ना हो। मिलता हूँ ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।